Good morning students. इस वीडियो में हम आज सीएसएस बॉर्डर के बारे में पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में हमने सीएसएस के बारे में पढ़ा था कि वो एचटीएमएल के साथ काम कैसे करती है, उसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं, वेब ब्राउज़र के साथ कैसे काम करती है। सीएसएस बॉर्डर भी एक प्रॉपर्टी है जो बॉर्डर के ऊपर अप्लाई की जाती है। तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं कि इसके क्या-क्या एलिमेंट्स हैं और ये कैसे यूज होता है। This property is use to set and format the border around the element. इस प्रॉपर्टी से हम अब बॉर्डर को सेट कर सकते हैं। We can set a border style, width and colour. हम इसके स्टाइल को, विड्थ को और कलर को सेट कर सकते हैं एचटीएमएल टैग्स के साथ। These three properties are use to format the border. ये थ्री प्रॉपर्टीज बताई हैं उन्होंने जो कि हम बॉर्डर के साथ यूज कर सकते हैं। उसकी डिस्क्रिप्शन देखते हैं साथ में। बॉर्डर स्टाइल, बॉर्डर का स्टाइल कैसा होगा ये वो हमें बताएगा, और उसकी कॉमनली यूज वैल्यूज जो है वो क्या-क्या हो सकती हैं। नन में आपको बॉर्डर नहीं दिखाएगा, डॉटेड में आपको डॉटेड बॉर्डर दिखाएगा, डैश में आपको डैश वाला बॉर्डर दिखाएगा, मतलब स्पेस छोड़ छोड़ के, डॉटेड में आपको डॉट वाला दिखाएगा, सॉलिड में आपको थिक बॉर्डर दिखाएगा, डबल में आपको डबल लाइन दिखाएगा। सेम ऐसे ही सबके लिए अलग-अलग फॉर्मेट डिफाइन करे गए हैं। उसके बाद है सेकेंड वाली बॉर्डर की विड्थ, उसकी विड्थ कितनी होगी ये आप सेट कर सकते हो। बॉर्डर का कलर क्या होगा ये भी आप सेट कर सकते हो। और बॉर्डर प्रॉपर्टी है जो सिंगल यूज होती है, इसके अंदर इन तीनों को यूज करेंगे एक ही लाइन के अंदर। आगे देखते हैं ये कैसे होगा। पहले हम फर्स्ट वाले एग्जाम्पल पे चलते हैं। ये पैराग्राफ के ऊपर यूज की गई है। करली ब्रेसेस के अंदर ही हमने सारा बॉर्डर का डिजाइन लिखना है। सीएसएस जो है हमेशा करली ब्रेसेस के अंदर ही होगी। बॉर्डर का स्टाइल जो बताया इन्होंने वो सॉलिड करा है, आप अपनी मर्जी से इनमें से कोई भी चूज कर सकते हो। बॉर्डर की विड्थ फाइव पिक्सल बताई है, वो इतना मोटा आपको दिखाई देगा फाइव पिक्सल के जितना, जितना फाइव पिक्सल्स का साइज होगा इतना मैक्सिमम, तो इतना ही दिखाई देगा। बॉर्डर का कलर ब्लू आप अपनी मर्जी से कोई भी सेट कर सकते हो। ये तो हो गई पैराग्राफ के ऊपर और तीनों को अलग-अलग लाइन में डिफाइन करके। नेक्स्ट एग्जाम्पल में क्या करेंगे, एक ही लाइन के अंदर डिफाइन करेंगे। Following example show the border properties in a single declaration, मतलब एक ही लाइन के अंदर सब कुछ डिक्लेयर कर दिया जाएगा। अब in this example five pixel is the border width, five pixel उसकी विड्थ दी हुई है, सॉलिड जो है बॉर्डर का स्टाइल है एंड रेड जो है वो बॉर्डर का कलर है। सॉलिड फाइव पिक्सल और ब्लू की जगह उन्होंने रेड लिया, मतलब जहां आपने तीन लाइन में यूज करा है उसको पूरे को एक ही लाइन में यूज करेंगे। जैसे ये वाली जो प्रॉपर्टी थी बॉर्डर की, इसे यूज करा गया है यहाँ पे।
नेक्स्ट है बेटा the four side of the border can also be formatted differently in CSS. कहते हैं फोर साइड बॉर्डर की हम डिफरेंट तरीके से भी सीएसएस में फॉर्मेट कर सकते हैं। जैसे कि बॉर्डर का टॉप का स्टाइल डॉटेड कर दो, बॉर्डर, बॉर्डर का राइट साइड सॉलिड कर दो, उसके नीचे वाला स्टाइल जो डैश्ड है, बॉटम स्टाइल है वो आप डैश कर सकते हो, बॉर्डर का लेफ्ट साइड जो है dotted. According to your choice आप अपने बॉर्डर के डिजाइन को जैसे मर्जी डिजाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है बेटा आपका CSS box model. CSS box model क्या होता है? The term box model is used to connection with the design and layout of the web pages. ये बॉक्स मॉडल क्या करता है? कनेक्ट करता है पेज के डिजाइन और लेआउट को वेब पेजेस के साथ। Each element of an HTML box in a way, जो हर एलिमेंट है एचटीएमएल का वो बॉक्स के अंदर एक अलग से वे के अंदर दिखाया गया है। The web browser renders every element as a rectangular box according to CSS box model. According to CSS box model के अकॉर्डिंग उस हर एलिमेंट को वो रेक्टेंगुलर बॉक्स के अंदर ही दिखाता है। Box model consist of multiple properties, इसकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं। It includes a margin, border, padding and the actual content. Actual content जो भी आप यहाँ पे डिस्प्ले करवा रहे हो, पैडिंग होती है बॉर्डर और कंटेंट के अंदर जितनी स्पेस होगी वो, और बॉर्डर और जो एक्चुअल पेज का साइज है, स्क्रीन का साइज है, उसका जो मार्जिन होगा वो आपको यहाँ पे शो करवाएगा। The image below illustrate the box model. ये जो इमेज है आपको पूरा बॉक्स मॉडल डिस्प्ले करती है। इसके अंदर जो चार प्रॉपर्टीज यूज करी गई हैं इसको आगे डिस्क्राइब उन्होंने करा हुआ है, देखते हैं क्या लिखा है। Content, it is the area where actual content of the box display. ये वो एरिया है जहाँ पे अपना पेज का एक्चुअल कंटेंट डिस्प्ले करवाया है। ये टेक्स्ट भी हो सकता है, इमेजेस भी हो सकती हैं, ऑडियो भी हो सकती है, एनीथिंग जो भी आपने यहाँ पे ऐड करवाया है। पैडिंग क्या होता है? कंटेंट और बॉर्डर के बीच की जो स्पेस होती है। जो आपने कंटेंट एक्चुअली आपका डिस्प्ले करवाया है ये आपका कंटेंट है, और मान लो ये आपका बॉर्डर है, इन दोनों के बीच में कितनी स्पेस होनी चाहिए वो हम इससे सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है बेटा border, it is the area between the box padding and margin. जो भी बॉक्स की पैडिंग होगी, जो आपने बॉक्स बनाया है उसकी पैडिंग और मार्जिन के बीच, जो उसके बीच का हमने कितना डिफरेंस डिसाइड करना है वो हम इससे डिसाइड कर सकते हैं। ये विड्थ और हाइट के प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंगली होता है। मार्जिन ये एक बॉर्डर का आउटसाइड एरिया है जो कि ट्रांसपेरेंट होता है, हमें दिखाई नहीं देता, बस हम इसको गेस कर सकते हैं भी मार्जिन ज्यादा है या बड़ा है और अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं। अब CSS layer web page design करते समय हमें लेआउट का बहुत ध्यान रखना पड़ता है।
और लेआउट का ध्यान रखते समय हमें, हम जो भी कंटेंट है उसको हम डिवाइड कर सकते हैं पेज के सेक्शन के अकॉर्डिंगली। जब हम पेज को सेक्शन के अकॉर्डिंगली डिवाइड करते हैं तो हम डिव टैग को यूज़ करते हैं और एक स्पैन टैग होता है, इसे हम यूज़ करते हैं जब हमने छोटे छोटे कंटेंट को यानी कि टेक्स्ट को, इमेजेस को ऐसे किसी छोटे पार्ट्स में डिवाइड करना है तो हम स्पैन टैग को यूज़ करते हैं। इसमें लिखा भी है, देखो, div and span is use to define a part of a web page. ये वेब पेज के पार्ट्स को डिफाइन करता है। Div is a block level element, ये एक ब्लॉक लेवल एलिमेंट है, मतलब कि पूरे एक ब्लॉक को डिवाइड करता है। And span is a inline element, ये लाइन के ऊपर डिफाइन होता है। Div should be used to wrap a section of a document. पूरे एक सेक्शन को जो जो हमने आपने अलग अलग उसमें लिखा है उसको एक रैप कर देगा पूरे सेक्शन को और आपको एक अलग से पोर्शन दिखाएगा। While span are used to wrap a small portion of a text. जो भी आपने टेक्स्ट अलग अलग तरीके लिखा हुआ है सेपरेट करके उसको स्पैन टैग के थ्रू आप रैप अप कर सकते हो ताकि आपकी स्पेस कवर हो सके। आपका फर्स्ट चैप्टर कंप्यूटर का बेटा कंप्लीट हो चुका है। आप इसे इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं क्योंकि मैंने आपको इसकी सारी वीडियोस प्रोवाइड करी हैं। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे बता सकते हो।